राधे राधे। आज हम आपको बताएंगे कि आखिर क्यों कृष्ण द्वैपायन, जिन्हें आज वेदव्यास जी के नाम से जाना जाता है, उन्होंने वेद का विभाजन क्यों किया। तो सर्वप्रथम वेद केवल एक हुआ करता था। कलयुग से पहले वेद एक था। हर गुरु अपने शिष्य को वह संपूर्ण वेद का ज्ञान कराता था और चूंकि उस वक्त के मनुष्यों की बुद्धि इतनी तेज थी कि वह संपूर्ण ज्ञान याद कर सकते थे, तो एक गुरु शिष्य को वह वेद का ज्ञान सुनाता था, शिष्य सुनकर याद कर लेता था। तो चूंकि यह ज्ञान पीढ़ी दर पीढ़ी सुनते हुए आगे बढ़ रहा था, इसलिए वेद को श्रुति भी कहते हैं। तो जब कलयुग प्रारंभ हुआ, उस वक्त समस्या उत्पन्न हो गई कि कलयुग में मनुष्यों की बुद्धि बहुत कमजोर है। समस्त ऋषि मुनियों ने यह विचार किया कि वेदों का विभाजन करना चाहिए क्योंकि कलयुग प्रारंभ हो गया है। तो कृष्ण द्वैपायन जी को चुना गया कि आप वेदों का विभाजन कीजिए। कृष्ण द्वैपायन ने वेदों का विभाजन किया। तो चूंकि उन्होंने वेदों का विभाजन किया, इसलिए उनका नाम वेदव्यास पड़ा, वेदों का व्यास करने वाले, विभाजन करने वाले। तो वेदव्यास जी ने एक वेद के चार भाग किए, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, और यह चारों वेदों का ज्ञान अपने चार शिष्यों को कराया। पेल को ऋग्वेद, वैशंपायन को यजुर्वेद, जैमिनी को सामवेद तथा सुमंतु को अथर्ववेद का ज्ञान दिया। फिर वेदव्यास जी ने चारों वेदों में भी एक एक वेद के चार भाग किए। उन्हें संहिता, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद कहते हैं। इनमें से उपनिषद को तो आप जानते होंगे, हमारे वेबसाइट पर कई कोटेशन उपनिषद से ही मिलते हैं, जैसे ईश उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद। यह उपनिषद वेद से बाहर नहीं है, यह उपनिषद वेद का ही अंश है। फिर वेदव्यास जी ने उपवेद बनाए, हर एक वेद से एक उपवेद बनाया। ऋग्वेद से आयुर्वेद बनाया, यजुर्वेद से धनुर्वेद बनाया, सामवेद से गान्धर्ववेद बनाया और अथर्ववेद से स्थापत्यवेद बनाया। तो वेदव्यास जी ने वेद को बनाया नहीं, ये ध्यान रखिएगा बात। वेदव्यास जी ने केवल वह वेद को विभाजन कर दिया, उसका बंटवारा कर दिया, जिससे लोगों को वेदों का ज्ञान हो सके। जैसे कि कोई शरीर को स्वस्थ रखने के बाद सोचता है, उसी का ज्ञान वो चाहता है, तो आयुर्वेद को उठा लीजिए। कोई सोचता है कि वेद का जो सार है वह ज्ञान हम जानना चाहते हैं, तो वह उपनिषद को उठाए। उपनिषद ज्ञान का भंडार है। यह सब वेद के ही अंश है, केवल वेदव्यास जी ने उनका बंटवारा कर दिया है। तो वेदव्यास जी ने कुछ इस प्रकार से वेदों का विभाजन किया है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कोई प्रश्न हो तो कमेंट जरूर कीजिए, और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पास में बेल आइकन बटन है, उसको भी दबाना ना भूलें। राधे राधे।